Hi friends, good morning, Presidential name My immediate channel Moneybank Friends, मैं यह उन्हे नया चैनल डिश्ट्राट किया है, name supa moneybank way वा जो सबसे पहले में आप लोगों को अपने बारे मेरा कुछ बता दूछ My name is Amit मैं एक atmosphere engineer हूँ in the last 10-12 years semž sustainability companyI बात करते हैं शेयर मार्केट की, तो शेयर मार्केट मेरा एक पैशन है, मैंने लास्ट फिफ्टीन येस से शेयर मार्केट को बहुती क्लोजली वाच किया है, चाहे मार्केट पीक पे गया हो, चाहे मार्केट डाउन गया हो, मैंने मार्केट के हर एक मूव को बहुती क्लोजल किया है मार्केट में एक टाइम आया था 2008 में जब मार्केट क्रैश हुआ था उस समय भी मैंने मार्केट को बहुत ज़्यादा क्लोज watch किया था और understand किया था कि क्यों मार्केट में डाउंठ गुव आया और friends मेरा यह मानना कि चाहे मार्केट में डाउंठ मोव दॉख आई कुछ शेयर्स ऐसे थे कि उन्होंने अप्मूव दिखाया था और प्रॉफिट बुक किया था जब कि पूरा वर्ड मनी प्राइस से जूज ज़ा था एक ऐसा ही शेयर था उस समय बाटा बाटा इंडस्ट्री को हर पूल जानता है शूज मेंकिंग कमपनी तो उस कमपनी ने उ अपनी नेट वर्थ बढ़ाई थी कमपनी के रिजर्व बढ़े थे तो यह हमें पहले से ही इंडिकेशन मिल जाते हैं किसी भी कमपनी के अप्मूव होने के कि वह कहां तक जाएगी विकॉज अगर उसके फंडमेंटल स्टॉंग है तो कमपनी हमेशा अप्मूव परेगी बट उसके लिए थोड़े पिशेंस की जुध है हम लोग जल्दी बाजी में क्या करते हैं कि थोड़ा सा प्रॉफिट होता है किसी शेयर में हम उसको एक्जिट कर देते हैं चाहे वो फंडमेंटल बहुत स्टॉंग हो बट हमें फ्रेंट्स ऐसा नहीं करना होता हमें यह द रूपीज का था वो आज की डेट में भी उतने ही रूपीज का है विकॉज उसके फंडमेंटल बहुत ही ज्यादा पूर है उस कंपनी में इतना डेट है कि उसका नेट वर्थ भी उसके सामने छोटी परती है अगर हम देखेंगे तो वो कंपनी कि डेट इक्विटी रेशियो में 5% पर काम कर रही है means उसका डेट इक्विटी रेशियो 5 है इसका मतलब यह हुआ कि कंपनी का अगर एक रुप्या खुद का लगा हुआ है तो 5 रुप्या उसमें लोन के लगे हुआ है तो ऐसी कंपनी चाहे कुछ भी हो चाहे सेंसेक्स प आज की डेट में वो 70,000 है विकॉस उसकी बैलेंस शीट अगर हम देखेंगे तो उसके रिजर्फ बढ़े हैं उसने अपने डेट को बहुत ज्यादा रिडियूस किया है अपनी नेट वर्थ को इंक्रीज किया है तो फ्रेंड्स अगर किसी कंपनी के फुनामेंटल्स बहु को चोटे ही प्रॉफित में बोग करके बाहर निकल सकते हैं कि जिस भी शेयर में इंबस्ट करता हूं को चेक करता हूं और तभी मैं उसमें इंवेस्ट करता हूं तो उसमें से क्या हम 10 कंपणी ऐसी नहीं निकाल सकते जो हमें प्रॉफिट देंगी जिनके फंडामेंटल वाकी अच्छे हैं तो मेरा मनना यही है कि अगर कंपणी के फंडामेंटल पर काम किया जाए तो हम हमेशा प्रॉफिट ही बुक करेंगे और अगर कंपणी के फंडामेंटल को ना जानके, हमसि सिर्फ टेक्निकल एकसपेक्ट को देखेंगे तो कंपणी हमें शौर्ड टम में तो प्रॉफिट देगी बर लॉंग टम में वहमें कभी भी प्रॉफिट नहीं देगी वह हमारा लॉज्स बॉक करा सकती है तो लास्ट 8-10 येर्स से मैं अब शेयर्स के फंडामेंटल्स पर ही काम करना हूँ और फंडामेंटल्स पर काम करने के बार मुझे पर सही मालूम चला है कि अगर कमपनी का फंडामेंटल अच्छा है तो हमेशा आपको पॉपेटी देगा आज भी मैंने एक ऐसा ही शेयर सेलेक्ट किया है जिसके फंडामेंटल काफी अच्छे हैं और आने वाले टाइम में हमें काफी अच्छा मुनाफ़ा दे सकता है बट उसके लिए हमें पेशन्स की काफी जोगत है तो आएए फ्रेंड्स हम देखते हैं वो शेयर है कौन सा शेयर को जानने से पहले सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँँगा फ्रेंड्स जो मैंने अपना मनीबैंग चैनल बनाया है वो सिर्फ और सिर्फ नॉलिज शेयरिंग के लिए बनाया है मैं आपको इस चैनल के द्वारा किसी भी सिक्योर्टी को खरीदने या बेजने मैं सिर्फ चैनल केंसी क्रूटी करता हूं ताकि आप उस कंपनी के फंड़वियर सेथरी आपके साहिए करता हूँ उस ना इनलिसस करें आपने इन्वेस्मेंट एक्सपर्ला लें और अगर आपको लगता है कि हाँ वाकई शेयरिशार है करें हैं मैंने चैनल अपने प्रें कि उसमें मैंने अपने फ्रेंड से अपनी एनलिस्स को शेयर किया और उनके एप्रीशेट करने पर ही उन्होंने मुझे बोला कि आप जो भी स्क्रिप्ट देदे हो वो काफी अच्छी होती है मार्केट में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपना पैसा इंवेस्ट करना चाहते हैं बट उन्हें सही टाइम पे सही शेयर नहीं मिल पाता है जिससे वो अपनी मनी को लूज करते हैं और अपने इंवेस्टमेंट एक्सपर्ट से भी सला लें नॉलेज गेन करें तभी उसमें इंवेस्ट करें ताकि उनका जो पैसा है वो मल्टी फोल्ड हो सके रधर रें कि उन्हें लॉस्बों को तो फ्रेंड्स यह चैनल सिर्फ और सिर्फ नॉलेज शेयरिंग के लिए है और इसमें मैं आपको जो भी शेयर बदाऊंगा उसके लिए प्लीज आप अपना एनलेस्टिस जरूर करें अपने इंवेस्टमेंट एक्सपर्ट के साथ सला जरूर लें फंडमेंटल्स पर काम करें हमीशा शेयर के कभी भी मार्केट में आगर कोई शेयर भाग रहा है उसमें बिलीव करके उसमें चलने कोशिश ना करें हमीशा उसी में इंवेस्ट करें जो लंबी अबधी में आपको अच्छा मुनाफ़ा दे सकता है जिसके फंडमेंटल्स बहुत जादा आच्छे हैं तो ऐसा ही एक शेयर मैंने सेलेक्ट किया है जो मैं आपके सामय लेगे आ रहा हूँ मैंने जो share select किया है वो है प्रकाश industry limited प्रकाश industry एक diversified company है जो तीन सेक्टर में अपने business को बढ़ा रही है पहला है steel sector second है power sector और third है PVC pipe sector प्रकाश industry एक काफी अच्छी company है और तीनों ही जगा वो अपने business को expand कर रही है सो आई एक फ्रेंट्स रहा fundamental के बारे में जाल लेता है company के company BSC और NSC दोनों में ही लिस्टेट है BSC में जो इसका code है वो है 506022 506022 NSC में यह प्रकाश के राम से लिस्टिट है sector इसका diversified है जैसा होगी मैंने आपको पहरे भी बताया था कि company power sector और steel sector तीनों में अपने business को expand कर रही है company का जो current market price है वो है 201 रुपीज जो की काफी attractive है अगर हम बात करें तो company ने अभी कुछी टाइम पहले अपने high cottage किया था 276 रुपीज को बट जैसा कि market में अभी profit booking चल रही है हमारे finance minister ने भी बोला था कि जो long term gain है उस पे हम 10% का tax लगाएंगे तो इसके चलते हुए market में एक अच्छा खासा correction आया है कल भी market में आपने देखा था कितना correction आया था तो उसके चलते हमें यह जो share है वो काफी discounted price पर मिल रहा है तो अगर हम इस price पे entry करते हैं तो हमें जल्दी ही profit होने लगेगा कि अगर उसे अपने portfolio में कोई भी चीज रेड में दिखाई देती है तो सबसे पहले उसके mind में negative thoughts आते हैं तो अगर हम इस level पे इसमें entry करते हैं तो sure हमारा जो portfolio है वो positive रहेगा और green देखेगा जो की एक positive attitude को बढ़ाएगा हमारे अंदर की हाँ हमारा portfolio अच्छा चल रहा है तो इस समय अगर हम इस स्टॉक में entry करते हैं तो काफी अच्छे levels है market capital की बात करें तो इसका market capital काफी अच्छा है 3000 करोर का book value भी इसकी काफी अच्छी चल रहे है और 46 की अब थोड़ा बात करते हैं PE price to earning ratio तो मैंने आपको दो PE ratio शो किया है पहला है industry PE दूसरा है stock PE तो industry PE क्या होता है industry PE होता है कि जो company जिस sector में listed है उस sector की जो peer companies है उनका overall industry का PE क्या चल रहा है और तो stock PE होता है वो उस stock का individual PE होता है तो industry PE की बात करें तो अभी 24 के आच पस चल रहा है और stock का PE 12 rupees के आच पस चल रहा है तो अगर हम देखेंगे कि 24 और 12 इसमें काफी बड़ा डिफरेंस है तो इस्टॉक पी अगर कम है इंडस्टी पी इसे तो वो काफी अच्छा ग्रोथ कर सकता है आने वाले टाइम में क्योंकि इंडस्टी पी इसका काफी हाई है कि इस वैलिडी को इसने 10 रुपी इस तो मेंडेन किया हुआ है अगर हम अच्छी अच्छी कंप्णी को देखेंगे तो इसका अर्निंग पर शेर जो है वो काफी अच्छा है एपीएस सो वैसे ही इसका इपीएस भी काफी अच्छा है और यह बात करते हैं एबिटा की अगर ह अगर्णी के अगर्णी का था तो अभी इसका अब आप अप अपर आप इसका ना टाइम्स को कर चुगा है ना इन टाइम्स को कर चुगा है नेट सेल्स की बात करेंगे तो नेट सेल्स भी काफी बढ़ रही है वैजुली इसकी काफी इंक्रीज हो रही है और हाली में अभी इसके चेर्मन ने ये बोला है कि हम इस एयर एंड तक अपने रवेन्यू को 40 परसंट तक ग्रो करेंगे और कंपनी ने अभी जो अपने प् लुए तो कंपनी का विज्वन बहुत क्लियर है कि कंपनी को क्या करना है कहां जाना है कैसे जाना है कंपनी ने अभी दीमर को भी प्रपोस किया है कि वह अपने पीवीज और इस्टील सेक्टर को दोनों को टीमर्ज करेंगे तो काफी अच्छी अगर हम देखेंगे तो इससे न्यूस जूरी हुई है कम्पणी ने अपने लोन को डेट को 400 करोर रुपीज के डेट को और कम करने की सोची है करेंगे इस फाइनिशल एक अपनी की गोध करेंगे तो वह भी उसी डेक्सियों में बढ़ा है जैसे प्रॉफिट आफ्टर टेक्सिस नौ गुना दग कंपनी ने प्रॉफिट विफोर टेक्सिस को बढ़ाया है जो कि ये कफी पॉजिटिव है कंपनी की गोध के लिए यह कुछ और fundamental डिजस्ट है like debt equity ratio company ने अपने debt equity ratio को constant रखा है means company बाहर से loan नहीं ले रही है debt equity ratio point से लिटू का मतलब है कि company ने अगर खुद का 1 रुपया लगाया हुआ है तो बाहर से वो 30 पैसे ही ले रही है जो कि काफी अच्छा है debt equity ratio हमेशा एक से कम होना चाहिए वो company की positivity को दिखाता है company की net worth को शो करता है और company के results को शो करता है total debt company का थोला सा increase हुआ है बट अगर हम debt or equity का ratio दिखेंगे तो वो constant ही है return on net wealth जो हमारी net worth जो company की net worth है उसका return क्या आ रहा है अगर हम 2015 के comparison में देखेंगे तो ये 8 times increase हुआ है 0.44 से 3.64 जो की काफी positive indication है debt equity ratio constant है net worth पे return जो हमारे increase हो रहा है साथ ही अगर हम देखेंगी total results जो company के पास रखे हुए है company के कोश में जो पैसा रखा हुआ है या company की जो assets है या company के पास अपना जो money है वो भी हम देखेंगे तो वो भी increase हो रही है 1970 comparison में अब ये 2082 हो गई है साथ के साथ हमारा debt equity ratio भी constant है it means company काफी अच्छा grow कर रही है company अपने reserves को day by day increase करने की कोशिश कर रही है return on net worth company का बढ़ रहा है company की net worth बढ़ रही है so ये एक बहुती positive indications होते हैं बहुती positive fundamental होते हैं जो company को ये show कराते हैं कि company आने वाले समय में कहां से कहां पहुँश सकती है और हम अगर last water result देखेंगे तो company में बहुती अच्छा perform किया है और आने वाले समय में आपको इसके fundamentals और भी ज़्यादा स्ट्रॉंग दिखाई देंगे आयो फ्रेंट सुला business product और customer के बारे में जानते हैं प्रकाश industry के तो प्रकाश industry 1980 में establish होई थी उस समय जो main focus था इनका वो steel sector को लेके था बट धीरे-धीरे इन्होंने PVC pipes में भी एंट्री ली और recently इन्होंने पावर सेक्टर में भी एंट्री सो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी government में बोला है कि 2020 तक हर एक गाउं में हर एक जगा पर पावर होगी तो इसी विजन को लेते हुए प्रकाश industry ने पावर सेक्टर में भी अपने आपको एक्स्प्रोर किया है और काफी तेजी से वो पावर सेक्टर में भी अपने आपको आगे दिखाई देगी हमें और खाफी ज्यादा प्रॉफिट वॉकिंग करेगी अगर हम प्रकाश के प्रोड़क्ट की बात करें तो आईरन और माइन्स रिजिट पीवीसी पाइप्स विंड पावर टीम्टी मिल वायर रोड मिल इस्टील मेल्टिंग शॉप फैरो एलोई प्रणे पावर तो फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको बदाया था कि कंपनी ने अभी पावर सेक्टर में फिए एक्स्पेंड करना चाहती है कंपनी का ये व्यू है कि जो मैं पावर प्रोडिवस करूंगी लॉंग टम में वो मेरे प्लांट को सपोर्ट करेगी मुझे सपोर् प्लस पावर होगी वो मैं अपने कस्टमर को प्रोड़ करा हूँ जैसे कि हमारी कवर्मेंट का भी ये व्यू है कि 2022 तक हर एक गाव में पावर होनी चाहिए हर एक जगा पर पावर की विल्टी होनी चाहिए तो उस पाइंट ऑप यू से ही प्रकाश ने अपने अपको एक् और आने वाले समय में इसको और एक्समेंट करने के कोशिश कर रहे हैं अगर किसी कंपनी के फंडामेंटल अच्छे है तो वो नो डाउट काफी ग्रो करेगी बट टेक्निकल भी हमको कहीं बार देखने पड़ते हैं जैसे कि मैंने अभी आपको बताए कि मार्केट करेक्ट हुआ है तो टेक्निकल यह शो कर रहे हैं कि अभी करेक्ट हुआ है बटाने माले समय मार्केट ऊपर जाएगा तो इस समय पर अगर हम एंट्री लेते हैं तो हमारा प्रॉपिट काफी अच्छी तरीके से बढ़ता है काफी पास्ट बढ़ता है और वो हमारे अंदर एक पॉ कराया है जैसे मैं आपको चार्ट में दिखा रहा हूँ कंपनी के ट्रेंट की बात करेंगे तो वर्ल ट्रेंट इसका काफी बुलेश है 2017 फेबरली से लेकर अभी तक कंपनी ने काफी जाजा अपने शेयर को इंटूब किया है अपने मार्केट में अपने कस्टमर्स को काफ अगर हम देखेंगे तो अभी कंपनी का रसे 42 चल रहा है अगर यह 30 से नीचे चल रहा है इसका मतलब यह है कि शेयर ओवर अगर यह 50 से उपर चल रहा है तो वह और अगर यह 50 के आसपास चल रहा है तो इसमें अभी काफी अच्छा पोटेंशिल है शौट टम के लिए कि यह कफी ज़्यादा ग्रो कर सकता है बट यह सब शौट टम के लिए यह है फंडमेंटल अगर हम देखेंगे तो कंपनी की बैलेंशीट हमें काफी अच्छी है तो हमें दुनों ही चीज़ों को साथ में लेके चलना होता है क्योंकि टेक्निकल हमें यह शौट करता है कि कंपनी में कब किस लेविल पे हम एंट्री करें ताकि हमारा प्रॉफिट जल्दी से जल्दी हमको मिले और जो फंडमेंटल है वह हमें यह शौट करता है कि लॉंक टम में कंपनी ग्रोट कैसी रहेगी सो रिसेंटली अगर हम देखेंगे तो एकनॉमिक टाइम के टीम ने प्रकाश इंडस्ट्री के चेर्मेंट के साथ कुछ डिसकेशन किया था इसकेशन के लुए रहां काफी सारे कुश्टेन उन्होंने पूछें कि कंपनी कैसे अपना परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकती है या कंपनीने कैसे अपनी को इंक्रीज किया है तो जो प्रकाश इंडर्स्ट्री के चेयर में ने उनका यही कहना था कि अगर हम देखेंगे कि चाइना ने अभी प्रोडक्शन को कटिंग डाउन किया है जिसकी वज़े से प्रकाश इंडर्स्ट्री का एक्सपोर्ट काफी इंक्रीज हुआ है और साथ-साथ कंपनी अपने वॉल्यूम्स को भी इंक्रीज किया है और कॉस्ट सेविंग पर कफी ध्यान दिया है और 76 करोर्स अगर देखेंगे तो स्टील बिजनेस का प्रोफिट है और 25 करोर्स जो बिजनेस है वो पीवीसी पाइप्स का है अनदर कोशन यह था कि अगर हम देखेंगे कि मार्केट में काफी सारी रीमर्ज चल रही है कि नॉन आयरन ओर बिजनेस और आयरन ओर बिजनेस आपस में डीमर्ज होने वाने है तो उसके बिहाफ पर आप इसमें कुछ कमेंट करेंगे तो चेयर्मेन का यही कहना था कि हाँ नेक्स फोट फाइव या फोट टू सिक्स में हम दोनों विजनेस को लीमर्ज करेंगे और दोनों को दोनों ही कंप्नीस को हम लिस्टेट कराएंगे और पहले हमारा देट 800 क्रोर आबहकर देसमंबर दिसेमबर में करेंगे और आनेवाले कंबर में इसको 400 करोर्स और रिड्यूस करेंगे और 31 मार्स तक हमारा जो डेट है कंपनी पे वो सिर्फ 300 करोर्स का रह जाएगा अगर हम देखेंगे तो अभी कंपनी ने लास्ट क्वाटर में 456 परसेंट का प्रॉफिट गूप किया है जो कि एक कंपनी के लिए काफी बिग प्रॉफिट है काफी पॉजिटिव साइं इंडिकेट करता है कि आने वाले समय में कंपनी की पर्फॉफॉमेंस कैसी हो सकती है जैसे मैंने आपको बताए कि कंपनी ने काफी अच्छा प्रॉफिट बुक किया है वाटर थरी में अगर हम देखेंगे तो अभी अभी रिसेंटली डॉली खन्ना और जुन-जुन वाला जो मार्केट में काफी बिग इंडेस्टर्स हैं उन्हों ने भी इस कंपनी के शेर्स को बाय किया है विकॉज उनको मालूम है कि कंपनी की स्ट्रेंथ क्या है और आने वाले समय में कंपनी क्या कर सकती है अगर हम revenue की बात करेंगे तो company के chairman ने ये कहा है कि आने वाले समय में जो हमारे revenue का वो 40% ग्रो करेगा FI 19 में, financial year 19 में ही 40% तक ग्रो करेगा so fundamentals के basis पे ही कोई भी company का chairman होता है या कोई भी company का employee होता है वो सिर्फ और सिर्फ fundamental basis पे ही बात करता है because वो जानता है कि मेरी company के fundamentals क्या है मुझे किस ratio में अपने debt को reduce करना है अपने company के reserves को बढ़ाना है अपनी net growth को बढ़ाना है, net income को बढ़ाना है net worth को बढ़ाना है उसी basis पे company के जतने भी representative होते हैं उसको आगे show करते हैं management को या company को represent करते हैं media के सामने यह इसका share holding pattern है अगर हम देखेंगे तो promoters ने अपनी share holding को same रखा है साथ ही साथ FIDIs ने इसमें अपने इंडस्ट को काफी बढ़ाया है और काफी aggressively invest किया है साथ ही अगर हम देखेंगे तो mutual fund companies जितनी भी हैं उन्होंने अपने portfolio में प्रकाश इंडस्ट्री को include किया है और जितने भी big investors हैं like जुन जुन वाला एंड डॉली खना उन्होंने भी अपने portfolio में इस share को include किया है आयो friends इसके target और stop loss की बात करते हैं वैसे तो अगर company एक अच्छी fundamental वाली company है तो उसके लिए target कोई matter नहीं करता अगर वो 10 times में आसे agree उचाएगी तो कोई बड़ी बात नहीं है पर फिर भी लोगों को यह कहता है कि हमारा target near term में क्या रहेगा ताकि वो अपने share की growth को watch कर सके उसके हिसाब से तो अगर हम immediate target देखें है 238 रुपीज का है second target है 267 रुपीज का और third target हमारा 300 रुपीज का है अने वाले समय में हमें 400-500 levels भी show कर सकते हैं अगर हम best buying price का बात करेंगी तो अभी जिसे market correct हो रहा है तो इसका 185-195 का best buying price होगा stop loss हमारा रहेगा 170, 154 & 134 stop loss भी कुछ matter नहीं करता अगर company एक बहुत ही अच्छी fundamental company है stop loss हमीशे short term के लिए होते हैं जो short term investor होते हैं उनके लिए stop loss matter करता है but long term investor के लिए stop loss भी deep हो जाता है और आने वाले समय में अगर company growth अच्छी है और company fundamental अच्छी है money के vision clear है तो target उसके लिए कुछ भी matter नहीं करता है और नहीं उसके लिए stop loss matter करता है तो friends यह थी मेरी आज की recommendation प्रकाश industry के उपर so friends at last मैं यही कहना चाहता हूं कि जो share मैंने आपको आज बताया है वो मैंने सिर्फ अपने fundamental base के हिसाब से fundamental study के हिसाब से बताया है मैं आपको बिल्कुल भी सला नहीं देता कि जो मैंने share आपको बताया है आप उसमें invest करें या उसको sale करें या उसको buy करें अगर आपको इसके fundamental वाकिए अच्छे लगते हैं तो प्लीज इसे like करें, subscribe करें, share करें और साथ में जो bell का icon है उसको प्लीज प्रेस करें ताकि आने वारे समय में मैं जो भी वीडियो upload करूँ आप तक पहुँचें और आप fundamental company को जाने और company के fundamental पर study करें तभी अपने पैसे को invest करें Thank you friends